हेलो हाय दोस्तों, IAS ASPIRANT with Abhi motivational channel में आपका स्वागत है। आज हम रूल्स ऑफ Divisibility विभाजकता का नियम जानेंगे। से दो चार आठ सोलह की विभाजकता का नियम। छोटे से ही ट्रिक में आज हम दो चार आठ सोलह की विभाजकता का नियम जानेंगे। जैसे टू मतलब दो का नियम। दो का नियम यह कहता है कि जिसका अंतिम अंक, जिसका अंतिम अंक दो से कट जाए वह संख्या पूरी तरी पूरी संख्या दो से क्या हो जाएगी, कट जाएगी, अर्थात विभाज्य हो जाएगी। उदाहरण के लिए जैसे दो, लास्ट का मतलब अंतिम का दो अंक जिससे दो से कट जाएगी वह संख्या पूरी तरीके से कट जाएगी। जैसे इसका लास्ट का अंक टू है तो यह संख्या दो से कट जाएगी। जैसे दो सत्ते चौदह, दो तीन छः, दो छः बारह। ऐसे ही चार का नियम, चार का नियम भी यही कहता है जिसका अंतिम दो अंक, जिसका अंतिम दो अंक चार से कट जाए वह पूरी संख्या चार से कट जाएगी। उदाहरण के लिए इसे देखिए, इसका अंतिम दो अंक, जैसे दो अंक बोले तो चौबीस, चौबीस को चार से भाग देंगे तो चार छंग चौबीस। इसका मतलब ये नहीं है कि इसमें सारा भाग देंगे। अब ये लास्ट का दो अंक कट गया चार से तो यह संख्या पूरी संख्या चार से डिविजिबल है, अर्थात पूरी संख्या चार से विभाज्य। ऐसे लास्ट का दो अंक, हमें सिर्फ चार के नियम में लास्ट का दो अंक देखना है। ऐसे ही आठ का नियम, जिसका अंतिम तीन अंक, जिसका अंतिम तीन अंक आठ से कट जाए वह संख्या पूरी संख्या आठ से डिविजिबल होगी। उदाहरण के लिए इसे देखिए, इसमें सिर्फ लास्ट के थ्री डिजिट देखना है, जैसे छः सौ चौबीस, पूरी संख्या नहीं देखनी, लास्ट के सिर्फ तीन अंक डिजिट देखना है। यह तीन डिजिट जो है लास्ट का तीन डिजिट देखना है, यह संख्या आठ से लास्ट का देखना है, कट जाए तो पूरी संख्या डिविजिबल होगी। ऐसे ही सोलह का नियम, जिसका अंतिम चार अंक सोलह से कट जाए वह संख्या पूरी संख्या सोलह से डिविजिबल होगी। उदाहरण के लिए सोलह पंद्रह बीस, हमें हमें दो चार आठ सोलह, आज हम दो चार आठ सोलह का विभाजकता का नियम पढ़े। दो में हमें लास्ट का अंतिम अंक देखना है वन डिजिट, और फोर में हमें लास्ट का दो अंक देखना है, लास्ट का टू डिजिट अंक, और एट में लास्ट का थ्री डिजिट अंक देखना है, और सोलह में चार।
चार अंक देखना है जिससे सोलह से विभाज्य हो जाए तो वह संख्या पूरी तरीके से विभाज्य हो जाएगी। यही आज का टॉपिक था। आ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। ऐसे ही हम नए नए वीडियोस नंबर सिस्टम के और भी आगे लाते रहेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।